स्वागत है दोस्तो आई होब आप से बच्छे होंगे तो दोस्तो आज हम बात करेंगे SBA PO Prelims Admit Card के बारे में ठीक है दोस्तो इस पर वीडियो मनाना पड़ा क्योंकि देखे अगर देखा जाए आप Notification जाकर देखे अगर पॉंट में बात करूँगा Notification जाकर देखे तो उसमें मेंशन है कि Second week of October उसके बाद आपका Admit Card आ सकता है ठीक है आ सकता है या आएगा ही मतलब वो मेंशन है तो आना ही चाहिए तो अभी देखे अब अगर आप देखेंगे आज 20 तारीक है तो टाइम हो चुका है आपके Admit Card का तो अगर मालो आज Admit Card आता है तो आपको अगर पता नहीं है तो एक बात बताता है तो SBI प्रिलिम्स और Admit Card के बीच का Gaping जो Days का Gaping होता है Admit Card और Prelims एक्जाम का Gap कितना दिन का होता है मैं यह बता रहा हूँ आपको 10 दिन का Gaping आपको मिलता है अगर मालो आज 20 तारीक है आज Admit Card आता है तो आपका 1-2 तारीक तक आपका एक्जाम होने का चांसे से है और जरूरी नहीं है कनफर्म कि आपका Saturday Sunday ही एक्जाम हो कोई भी दिन भी हो सकता है ठीक है तो याद रखना Maximum मैंने देखा है 12 दिन ठीक है 12 से 15 दिन के Gaping में अकसर आपको ये Admit Card और एक्जाम का डेट देखने को मिलेगा ठीक है I hope आप समझ रहे होंगे मतलब 12 से 15 दिन के Gaping जिसे मालो आज Admit Card आया है तो मतलब मालो 1 से 2 ती ती तारीक तक आपका एक्जाम हो जाएगा Prelims का तो चाहे मेंस का भी मेंस का भी सेम केस होता है तो I hope आप समझ गोएँ तो अभी countdown स्टार्ट है दोस्तों कोई भी समय आपको SBI PIO Prelims का Admit Card मिल सकता है क्यूंकि Tentitive आपका नवमबर में एक्जाम होना है और Tentitive आपका Admit Card है से 2 तो मेरे हिसाब से आप यह सब का डाउट होता है आपके पास दसी दिन का टाइम मिलेगा या बारा दिन का टाइम मिलेगा ठीक है तो मेरे हिसाब से आप यह सब चक्कड में ना पड़े आप हो सके तो आप प्रेलिम्स का मौक लगा है एनलाइसिस करें जितना हो सके तीन चार तीन चार मौक लगा है और प् वीटी में कोई डाउट हो तो आप कॉमेंट करके पूछ सकते हैं